हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद शफीक, आप देख रहे हैं M D plus YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं H D F C bank के लोन के बारे में। जी हां दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि H D F C bank से हमने लोन लिया है बिना किसी डॉक्यूमेंट्स के, प्री अप्रूव बेस पे। जी हां दोस्तों, बिना किसी डॉक्यूमेंट्स के हमने लोन लिया है और आप भी ले सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है। ठीक है, यहाँ पे दस हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का लोन मिलता है। अगर आप एलिजिबल हो जाते हैं तो बहुत ही आसानी से पाँच मिनट के अंदर आपको आपका लोन मिल जाएगा और आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स भी देने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी। ना ही मुझे यहाँ पे आधार कार्ड देना पड़ा, ना ही पैन कार्ड देना पड़ा, ना ही कोई सैलरी स्लिप देनी पड़ी, ना ही कोई बैंक स्टेटमेंट देना पड़ा। ठीक है, केवल यहाँ पे मोबाइल नंबर देना पड़ा हमें। ठीक है, और एक ओ टी पी आया मोबाइल नंबर पे, उसी के थ्रू यहाँ पे हमारा सारा काम हुआ है। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये लोन कैसे लेना है, इस लोन के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं करूंगा आपसे एक रिक्वेस्ट, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे ही फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों इस पेज का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपको इसी पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, अभी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे करना क्या है हमें। यहाँ पे हमें अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे हमें अपने क्रेडिट कार्ड का लास्ट का चार अंक डालना है। ठीक है, जो भी आपके पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है उसका लास्ट का यहाँ पे चार अंक डालना है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है व्यू लोन एलिजिबिलिटी, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। ठीक है, मतलब मोबाइल नंबर और क्रेडिट कार्ड का लास्ट का चार अंक डाल के व्यू लोन एलिजिबिलिटी पे हमें क्लिक करना है। चलिए हम फटाफट इसको यहाँ पे कर लेते हैं। तो अभी हमारे मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आएगा छः अंक का, वो ओ टी पी हमें यहाँ पे डालना पड़ेगा। ओ टी पी आ चुका है, मैं डाल देता हूँ। तो ओ टी पी हमने डाल दिया है। ठीक है, अभी हमें यहाँ पे आइडेंटिफाई your self पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा क्रेडिट कार्ड भी शो हो रहा है। ठीक है, और जिस पे लिखा हुआ है बीस हज़ार रुपये एलिजिबल। ठीक है, तो यहाँ पे हमें बीस हज़ार रुपये के लिए एलिजिबल कर दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस अमाउंट को मैं घटा भी सकता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि मैं बीस हज़ार रुपये ही लूँ, पाँच हज़ार भी ले सकता हूँ, दस हज़ार भी ले सकता हूँ, बीस हज़ार भी ले सकता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे जो choose loan duration in month, मतलब कितने दिन के लिए हमें लेना है ये भी बताया गया है। बारह महीने के लिए ले सकता हूँ, चौबीस महीने के लिए ले सकता हूँ और छत्तीस महीने के लिए भी ले सकता हूँ। ठीक है, अगर यहाँ पे मैं छत्तीस महीने के लिए लेता हूँ तो हमारी जो ई एम आई बनेगी हर महीने की वो बनेगी सात सौ पचहत्तर रुपये। अगर मैं यही चौबीस महीने के लिए लेता हूँ तो हमारी जो ई एम आई बनेगी बीस हज़ार रुपये अमाउंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मैं चौबीस महीने के लिए लेता हूँ तो हमारी ई एम आई बनेगी हर महीने की एक हज़ार तिरपन रुपये की। वहीं अगर मैं बारह महीने के लिए लेता हूँ तो हमारी ई एम आई बनेगी अट्ठारह सौ इक्यानवे रुपये की, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे मंथली रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ रहा है इसका टू परसेंट का, और यहाँ पे चौबीस परसेंट पड़ रहा है पर एनम का, ठीक है। वहीं अगर इसको मैं इसका जो ईयर है वो घटाता बढ़ाता हूँ, यानी कि बारह महीने या फिर चौबीस महीने या फिर छत्तीस महीने करता हूँ, तो जो इसका इंटरेस्ट है, जो पर मंथली इंटरेस्ट है वो घट जाएगा और जो पर एनम वाला इंटरेस्ट है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अभी मैं बात करता हूँ प्रोसेसिंग फ़ीस की, तो यहाँ पे नौ सौ निन्यानबे रुपये इसकी प्रोसेसिंग फ़ीस है, जो कि पूरी की पूरी रिफंडेबल है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूँ जो इसकी प्रोसेसिंग फ़ीस है वो पूरी की पूरी रिफंडेबल है, क्योंकि ये ऑफ़र में है। यहाँ पे अभी तो प्रोसेसिंग फ़ीस कटेगी लेकिन बाद में रिफंड कर दी जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ बीस हज़ार अमाउंट की, ठीक है। यहाँ पे मैं बीस हज़ार अमाउंट की बात कर रहा हूँ, ओके। अब चलिए हम बात करते हैं कि इसको हमें लेना कैसे है, ठीक है।
और दोस्तों इसको लेने के लिए यहाँ पे हमें कोई भी डॉक्यूमेंट्स देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। केवल यहाँ पे हमें इस बॉक्स पे टिक लगाना है। देख सकते हैं यहाँ पे इस बॉक्स पे हमें टिक लगाना है। टिक लगाने के बाद हमें यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पे टिक लगा के कंफर्म पे क्लिक करेंगे, हमसे यहाँ पे अकाउंट नंबर पूछा जाएगा। चलिए हम देख लेते हैं आगे क्या प्रोसीजर है, ठीक है। ठीक है, अमाउंट को हमने घटा दिया है, ठीक है। अब मैं इस पर टिक लगा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों कंफर्म पे क्लिक करने के बाद हमारे पास फिर से ओ टी पी आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे वेट करता हूँ थोड़ी देर। ओ टी पी आ चुका है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। ओ टी पी डालने के बाद हमें यहाँ पे फिर से कंफर्म पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे साफ साफ लिख कर आ गया congratulation your loan is approved, your loan is reference number, यानी कि यहाँ पे हमें एक रेफरेंस नंबर दिया गया है। यहाँ पे दस हज़ार का अमाउंट है, जैसे कि हमने आपको बताया था कि बीस हज़ार को घटा के हमने दस हज़ार कर दिया था, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है D D will be couriered your registered address, ठीक है। डी डी का मतलब होता है दोस्तों डिमांड ड्राफ्ट, ठीक है। डिमांड ड्राफ्ट मुझे इसलिए भेजा जा रहा है क्योंकि हमारा H D F C bank में अकाउंट नहीं है, ठीक है। जब ये डिमांड ड्राफ्ट हमें रिसीव होगा तो इसको मैं अपने अकाउंट में जमा कर सकता हूँ, ठीक है। अगर हमारा H D F C bank में अकाउंट होता तो डायरेक्ट पैसा हमारे अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता। अगर आपका H D F C bank में अकाउंट है तो ये पैसा आपके H D F C bank में क्रेडिट कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो आपको भी डिमांड ड्राफ्ट भेजा जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं ये लोन मिलेगा किसको। दोस्तों ये लोन केवल उन्हीं को मिलेगा जिनके पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है, क्योंकि ये loan H D F C bank के क्रेडिट कार्ड के बेस पे मिल रहा है, इस पर कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लग रहा है। केवल अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो उसी के बेस पे ये लोन दिया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट्स की मांग नहीं की जा रही है, ठीक है। तो अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप इस लोन को अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसेस हमने आपको बता दिया है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अभी आप समझ गए होंगे कि आपको ये लोन अप्लाई कैसे करना है। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट या कोई भी सवाल अभी भी बचा हुआ है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको दे दूंगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में जो घंटी आती है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं कोई ऐसी यूजफुल जानकारी की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके दोस्तों, thank you video देखने के लिए।